मुझे आसिक तेरे दर का मेरे बाबा बना लेना भिखारी बन के जब आओं दरस अपना दिखा देना मुझे आसिक तेरे दर का मेरे बाबा बना लेना भिखारी बन के जब आओं दरस अपना दिखा देना मेरे बाबा मेरे दाथा तेरी आदे सजी दिल में तेरा ही नाम है लब पे तेरी आदे सजी दिल में तेरा ही नाम है लब पे तेरे दीदार को तरसे मेरे ये दो नयन कब से दिखा करके रूप अपना प्यास इनकी बुजा देना बिखा करके रूप अपना प्यास इनकी बुजा देना बिखारी बन के जब आओं दरस अपना दिखा देना मेरे बाबा मेरे दाता लगन मेरी लगी जब से मगन मन हो गया तब से तेरा ही साथ पकड़ा है छुड़ा दा मन यहां सब से मेरी उमीद को आके तूटने से बचा लेना मेरी उमीद को आके तूटने से बचा लेना बिखारी बन के जब आओं दरस अपना दिखा देना मेरे बाबा मेरे दाता मेरी हर सांस तेरी आस करके आती जाती है मेरे दिल में भरोसे की समा हर दम जगाती है मिट न जाए मेरी ख्वाहिस दिला सा तू दिला देना मिट न जाए मेरी ख्वाहिस दिला सा तू दिला देना बिखारी बन के जब आओं दरस अपना दिखा देना मेरे बाबा मेरे दाता बाए बाए जाए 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 सब लोग सामने आटे बटे ताकि एक एक बचलानी तो आजी समझे ना जिया क्योंकि अन्य यूगों में पथा वारता लोगों को सुप कर्म करने के लिए जब सुप कर्म करते थे उनका मन सुद्ध होगा तन सुद्ध होगा इंद्रियां सुद्ध होगी खारपन सुद्ध होगा समिसों सुद्ध और कर्म सुद्ध होगा सुब कर्मों के जोई प्रदा और जब तर मन तुम्हारा सुद होगा तुम आत्मों को पहचान दे सम्द मात्मों के पहचान के लिए उस्वामी जी माराज हम सब कल्यू के जिवों को इस सारा करते हो यही बता रहा है कि पुन्य पुन्य बिन मिलेना संता और संत बिना सुझे नहीं पंथा बिना पुन्य कर्मों के संत मात्मा नहीं मत्ते और जब तर संत मात उस नहीं मिलेंगे जीवन का असली राज समथ बनेगे तो कि एक कर्जूग है यह स्थिव तर्दा दौपर नहीं है और उस समय की जानकारी है जो रिसी मुली मात्मों नहीं दी तो उन्होंने हरी उक की पैचान बताई कि हरी हुबे मानों सरी की उमर क्या थी मन की तागत कितनी थी इंद्रियों में सही अंत्याग बाराग कितना थी कि अरुंगा सक्तर हुआ है वो कैसे कर्मकरता है इस पी जानकारी अलग तो शक्तियू की अलग है सुगल की अलग है और चर्जू की समसरक Eating अब तुम सक्तियू टेता दौबले कर्म करोगा उससे को हिलाव नहीं में Minor- Warmya कर्जू के जिवहों की सार्णना कि उनका कर्म नहीं है कि इसलिए राज दिन तुम करते रहे कि आपको बिलता पूच्छ निसलिमत भागोत परोंड जो दुब्य दब्यासने लिगी थे कि इसी नहीं सारां की पामन पवित्र भूमी पर इन्होंने एप्टासी जार दिश्यों की मंतरना से बेदब यास जीदें है कि इसलिमत भागोत परोंड की रखना यहागे कर्जुग आ रहा है लोग धरम करम को बूल जाएंगे मानुता इंसानियव को बूल जाएंगे प्रेंप यार मुदब सिवा द्यास जाचार परमात्मन की यादगार को बूल जाएंगे मानों के मन मस्तिक्त में मा बेहन बेटी भगो की प्रणक्पशार समाथ हो जाए ऐसा खराब यूग आ रहा है उस खराब यूग में लोगों को क्या करना है कैसे कर्म करने चाहिए यह सब जानकारी बेद अब्यासने स्री में पागवत प्रोड़ में और कहा था लोग किस तरे के कर्म करें तो उनको इस यूग का लाब मिलेगा अब यह कर्जू के तो शत्यू टेता दौबर की साथ ना करने का कोई लाब ने तो कि कर्जू के जिवों के बसकी बात नहीं है ना इतनी उम्र है, ना मन की तागत है, ना इंद्रियों में सही अंत्याक बहराग है, ना कोई अच्छा खान पाने, ना अच्छे कर्म है, लिया जा उसका लाप नहीं मिले का। इसने गोशामी इमारा ने कर्जू के जिवों के लिए स्री रामचित मानस ने इस पच्छ कहा कि कर्दू जिवों के जिवों क्या करें, तो उनको कर्दू का लाप मेरे बड़े साथ सब्स में कहा। कि यही कर्दी का लेल साधन दूजा, अमन क्रम बचन ने गुरू बद पूजा। इस कर्दू में मनसा बाचा कर्दू बना हूँ, गुरू के बच्छों का पालन, यह कर्दू का जर्म है, यह कर्दू का सच्छ कर्म है। तब उसको लाप मिलेगा। अपनी मन मुक्ता में आगर कोई कुछ कर्में लोगों तो उसका कोई लाप मिलेगा। और भी कहा है। कि कहला यहू गयो, गय एक नहीं दाना, और एक है अधा, रेना में गूने गाना। का कर्जू में योग जब तब पूजा पाड़ हमन नहीं है। क्यों नहीं है कि कर्जू कर्जू गंदा, मन गंदा, तन गंदा, इंद्रियां गंदी, खान पान गंदा, संग सोबत गंदी, कर्म गंदी। प्याजा कर्जू कर्जू कर्जू, कोई किसी दूसरे यूप की साथना नहीं करते। अरे हच से करेगा पगेर्जू के आदेश ने, अगर नहीं करेगा तो उसका कोई परमार्थी ना दे। जब ग्रू वाग्या दे, आदेश दे, तब आप करो तो उसका नाम दे। जैसे हैं जब में ग्रू का दाज आदेश तो किसी ने लिया नहीं था। राजा के यादेश से सब लोग उठे बारी बारी से कि धनुस को तोड़े और सीता से जाब हो जाए ये अपनी मनमुक्ता में आगा लेकिन वो काम किसी से नहीं हुआ वो धनुस किसी से नहीं तूटा वो कार सपर ने किसी नहीं किया लेकिन जब गुरू विश्वामित्र ने अपने चेने राम को आदेश या जब गुरू के यादेश का पारण करके राम ने वो जो कार किया है सबस्ता उनको भी लिए ये प्रमान है गुरू आदेश का जब कोई यादेश देगा उसके यादेश से जो काम करोगे तो तुम उ कर सकते हो अपनी जांट से कोई काम करने लगो उसका फरमागव सिनावात रही कारण है कि पर जो कायु शतिव js के ला पर की शातना पूजा पाट करता है उसको हeline मे न ता कि उस्समय को कोई अदेश नहीं देटाında कूई गूरु की पहिचान नहीं कर सकते हो संतों की प्रचान तुम्हारे पास है नहीं जब संतों के पास गए नहीं संतों नों को यादेती या नहीं तो कर्जु का रावाब तो नहीं पर एशाब सब्सक्राइब कि कर्जु का नाम आधारा कर्जु का तो नाम आपको विला नहीं और आपने तरास की नहीं कोई सज्जू का नाम हरी नाम जब्राद, कोई त्रेटा का सीता राम जब्राद, कोई द्वापर का रादे से राम जब्राद, जब कर्जू का नाम है नहीं मालूं, तो कर्जू का नाब आपको नहीं मैंदा, यही कारण है, गुल स्वामी जी महाराण ने, इतने इस पस अब तुने का गुरु कोई खोच करो भाई बिन बुर्राहक कोई नहीं पर ऐसे वक्त के समरत सद्गुर की खोच करो तलास करो जब उनके पास जाओगे वो तुमारी सक्ति सामर्थ देखेंगे मन की तागत इंदियों में सैयम चैक वैराग जब जब जखेंगे तुम कौन सा कर्म करने के लाई को उस कर्म का जब आदे देगे उनके आदे सुकम जाका पौरन करोगे तब आपको कल्जु के लागे लेगे इसने इस पर सब्दों में कहा कल्जु के जिवों के लिए तुम जो सरीरिंदियों से पूजा पाट तीरत प्रत दान हों जब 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 आशनान ये सुप कर्म करोगे तो सरीर को लाब मिलेगे आत्मा से को लाब मिलेगे तो लियाजा आपने किसी गुरू की तलास की नहीं बगें रादेस के जो सुप कामाब करने लगे तो मज़ूरी आप किसे मांगों कऊन आपको मज़ूरी देगा इस पर आपने न विचार किया और ने किसी ने विचार कराया क्योंकि ये राज संतों के स्वार्ट और कोई नहीं जानता है कि हर युका알ाप कैसे मिलेगा जब युके नाम को जानोंगे सत्यू में योगियों ने हरी नाम जगाया जब हरी नाम केम साथ लोगों ने काप किया, या हरी नाम का तिसने ने सुमरं किया, उनको लाब मिला है, उन्हों नों दिख दिया कि हरी नाम का लाब किसको मिला सक्यूमें? तो इस पर सब्दों में कावनों ने कि नामें जपत हरी कीने प्रसादू और भगती सिरो मनी भे प्रहलादू कि धुए संगला नीजपयो हरी नामू कि सत्यूग में जो योगियों ने हरी नाम जगाया था उस हरी नाम का सुमरंजाप प्रलादू ने किया उनको नाब और आपको नाम नहीं मिलेगा उनको नाब समय का नाम समय के जगाये सक्तियों के दोरा तो समय के जीवों के लिए लाया गया जब आप उस नाम को जपोगे सुमरंज करोग उस नाम के रुसार अपने जीवन को चलाओगे तब आपको नाम का लाब दोरादू वो नाम जिस लोग मंदल मुकाम से आया जब आप उस नाम का इस्वरुन करोगे वो नाम उस मंदल तक आपको पहुँचा जब नाम की निजी मेमा है वो उसी मंदल तक पहुँचा सकता है जीवात्म ने हमारी आपकी सत लोग सच्पन अनामी धाम की जब तक सत लोग सच्पन अनामी धाम से कोई नहीं आएगा नाम को नहीं जिगाएगा नाम को सिद्र नहीं करेगा तब तक उसे यानि जीवात्म को उस मंदल मुकाम का लाप नहीं इसलिए हर युग का अलग अलग नाम रखा कि कोई भूल भ्रम्में पढ़कर किसी दूसरे युग का नाम न लेने लगे जीवन चगा जाएगा उस नाम का लावाग को नहीं क्योंकि हर युग में नया पुरुस में नाम को लाया और में उकराम को जगाया और सिद किया जो नाम जगाया जाता सिद किया जाता है उस नाम से लाव मिलेगा सुनाए पढ़ाए और बांचे नाम से लाव नहीं मिलेगा यही कारण है कि कल्जू का जीव लाव क्यों नहीं पा रहा ना हरी नाम को देगा, ना राम को देगा, ना किस्न देगा, तो बगेर देखे, अगर किसी का कुछ करोगे, तो आपको सच्छा लाब नहीं मिलेगा, गोस्वामी मारा नहीं लिखा है, कि देखे, बिन ना होय परती ती, और बिन परती, तै उहोत नहीं परीती, बिना देखे, किसी पर विस्वास नहीं होता, बिना देखे, विस्वास नहीं होता, तो लाब नहीं होता, और तुमने ना सत्यू के हरी नाम को देखा, ना सिताराम को देखा, ना रादे स्याम को देखा, ना संगर भगवान को देखा, ना मत्तव यानी, यानी कोई देवी दोता आपने देखे, जब देखे नहीं हैं, तो आपको विश्वास कैसे होगा, आपका प्रेम लगाओ कैसे यही कारण है कि कल्जु के जीव को कुछ नहीं मिला उसको उसका कोई देखा नाम नहीं ना सत्यु का हरी और ना त्रेता का राम ना द्वापर का किस्ट आपने देखा नहीं है और आपको उसका कोई लाप मिल भी नहीं रहा आप निरंतर करते हो लेकिन ना सीता राम मिले ना रादे स्याम मिले, ना अनुमान संकर मिले, ना कोई देवी देउता मिला, यह कारण है, कि आपने समय के जानकार की तलास नहीं की, समय के गुरू की तलास नहीं की, गुरू समय के जानकार है, जो समय के नाम जगाए गए, वो गुनावों की जानकारी केवल धरती मंडल पर अ ब्रमिह दोन किया है। जानकारी आपने कोई मिली नहीं आप बगेर जानकारी के कोई काम करोगे तो सभलता नहीं मिली यही कारण कल यूक के जिव का कोई काम किसी यूक के नाम के इस मनद से नहीं हुआ और उस पर किसी ने सोचा विचारी भी नहीं एक तो कोई जानकार है नहीं अच्छी सच्छी जानकारी आपके पास है नहीं और संद महाबुर। अच्छी सच्छी अच्छी जानकारी थे तो आप उसको सुनते नहीं हो आप उसको मानते नहीं हो आप उसको समझते नहीं हो अपने जीमन में उतारते नहीं हो तो लाब मिले तो कैसे मैं? इसलिए, सारे जीव कलजुग में लाब से बन्ची थे अब उनको northern को लाब मिलेगा क्योंकि कलजुग में संद बढ़ा रहे हैं अन्यूगों में संद नहीं आये हैं जिसी मुनी आये, योगी योगे सवर हैं और तारी शक्तियां आएं, ग्यानी ध्यानी भी ग्यानी आए, लेकिन संत नहीं आती, संत वो इस कल जुग में आए, जब संत आये, तो सारी जीवात्मा का अंत हो गया। उन्होंने अन्त बताया कि जी वात्मा का देश कौन है और इकाल मया के देश में कैसे आ गई और किसने फसा लिया अब कौन निकालेगा कौन ले जाएगा कौन पहुचाएगा कौन मिलाएगा यह सब जानकारी जब कलजू के जीउँ को मिलेगी तब उसको लाब मिलेगा तो कलजू में सची सही जानकारी के लिए संत मापुरसों ने सत संग जारी किया कलजुग में से संग अन्यूगों में कथा बारता अब कलजुग में किसी जूग की कथा सुनाओगे या सुनूगे उसका कोई लाप नहीं मिलेगा कियोंकि वो समय की चीज नहीं वो तुम्हारे लिए नहीं है वो सत्यूग के जीओं के लिए अलग त्रेता के जिवों के लिए अलग और दौपर के जिवों के लिए अलग और कल्जुक के जिवों के लिए सबसे अलग रखी क्योंकि कल्जुक के जिवों की उमर बहुत कम है सत्यु में मनों सरीर की उमर एक लाग वरस की मन की तागत हाथी के बरावर इंद्रियों में पूर्ट सही हमत्याग वैराग उनका खान पान सुदता उनके कर्म सुदते तो उस समय की साधना अलग रखे यूग के अनुसार मानों के सरीर की उमर के अनुसार मानों के मन की तागत के अनुसार इंद्रियों में सहीम त्याग वैराग के अनुसार अच्छी संग सोबत अच्छे कर्मों के अनुसार उसका विधान अलग रखा दिए एक नहीं है कि दीरे दीरे जब सब जीव भोगों में बस्ते चले गए शरीर की उमर कम हो गई मन की तागत भी कम हो गई इंद्रियों का सहीम त्याग वैराग की कम हो गया और मतलब तब उसका आधार अलग रखा उस नाम का काम भी बताया जैसे जैसे युग बदलता गया और सब भोगों में फ़स्ते गए उमर कम होती चली गई सरीर की मन की तागत भी कम होती चली गई सहीम त्याग वैराग भी कम होता चला गया खान पान भी खराब होता चला गया जोर कर्म भी खराब होते चले गए तो सरीर की उमर कम हो सत्य यूग में एक लाग वरस की थी त्रेता में दस हजार वरस की दौपर में एक हजार वरस की और कल यूग में मानो सरीर कुमर सो वरस की सबसे कम अब जब कम उमर है कम तागद है खान पान गंदा है तो फिर उन अच्छे यूगों की साधना करने से आपको कोई लाब नहीं मिलेगा वो लाब तुमारे बसका नहीं है करने से लाब नहीं है जब मनसा बाचा करमना सुद्ध पाक साथ निर्मन पवित रहो गे तब आपको लाब मिलेगा कल जुका जुटो गंदा है तो उसको उसी का लाब कैसे मिलेगा नाम लेने से काम नहीं बनेगा नाम के अनुसार अपनी करनी बनाओगी अपने कर्म करतब ठीक करोगे अपना खान पान्सुत रखोगे तब कहीं उसको उस समय का लाब मिलेगा इसलिए कलजुग में कलजुग के जिवों को लाब देने के लिए संद्गो स्वामी जी महाराज कलजुग में आए और उन्होंने रामचित मानस की रचना की उन्होंने तो पहले गट रामान लिखी थे ये रामचित मानस तो बाद में लिखा पहले गट रामान लिखी यानि सब कुछ घट में बताया अंदर और वस्तुता है भी अंदर में तुम्हारा मन भी अंदर में जीवात्मा भी अंदर में और जितनी यानि मन भुद्धी चित कि सब अंदर में बाहर कुछ नहीं बाहर तो कर्म करो जब अंदर की प्रेणा सही मिलेगी कि हमा похож एंदर आएंगी उनकी दिया और सकती बल के दौरा ऐसे जिव नहीं कुछ कर सेकता है। बगेर सद्गूर की दिया के, जीव यहां कल्जूर में कोई सबलता प्राप्त नहीं कर सकता, कोई आंत्री गलाब नहीं दे सकता, कोई आधियात्मी गलाब नहीं मिलेगा, जीवात्मा समंदी लाब नहीं मिलेगा, जब सद्गुर मिलेंगे तब उनको अंदर का लाम मिलेगा कल्यूग में ये गाना बजाना नहीं है कल्यूग में मनो रंजन से नहीं परमात्मा मिलेगा ना गाने बजाने से मिलेगा ना पढ़ने पढ़ने से मिलेगा ना सुनने सुनाने से मिलेगा कल जूग में परमात्मा मिलेगा करनी के दौरा कल जूग में कौन सी कर्मी करोगे करनी करो, मार मन डालो, इंद्री बहुत विसारो इतना काम करो तुम अब की, फिर आगे की सतगुर जानी जब सरीर इंद्रियों से ये पाक साब निर्मल पवित रहकर जब अच्छा खान पान करके अच्छे कर्म करोगे तब आपको कलजुग में सरीर का लाब मिलेगा जोंकि कलजुग में मानो की सरीर कुमर सो बरस की वो भी जब अच्छा खान पान अच्छे कर्म करोगे तब बुरे खानपन, बुरी संगसोबत, बुरे कर्मों में चले गए, तो कोई लाब नहीं उसका लेश मात्र भी लाब आपको नहीं मिलेगा, इसलिए कल्जू का जूई बेचारा बिलकुल खाली बैटा, उसके पास कोई लाब नहीं उसके जब तक कल्जू का लाब देने वाले जिनको कल्जू में अधिकार मिला, सत्पुरुस के द्वारा, जिनको अधिकार मिला है, वो हैं संत महापुरुस, जब संत महापुरुस मिलेंगे, वो जीवात्मा कांत कैसे होगा, जीवात्मा काल माया के देसे, कर्मों के जाल में फसी, वो कैसे निकलेगी, कौन कौन ले जाएगा कौन पहुचाएगा कौन परमात्मा से मिलाएगा जब तक वो नहीं मिलेंगे तब तक आपका कोई काम नहीं ये पढ़ने पढ़ाने का भी शेकल जुग में नहीं है क्यों पढ़ना लिखना चातुरी ये तो काम सहल काम दहन मन बसकरन वही काम मुसकर कल जुग में अगर कठी नहीं तो काम को जीतना काम को मारना मतलब यानि ऐसा बेक्ती तो कुछ पास सकता है नहीं तो यहां ऐसे मिलने बाला कुछ नहीं तुम राद जिन चिलाते रो चिलाने से कोई काम नहीं बनेगा जब तक करनी नहीं करोगे तब तक समय का और युग का लाब आपको नहीं मिलेगा इसलिए संतों ने ससंग जारी किया कल जुग जैसे यह नुगों में सुब काम करने के लिए कताब आरता सुना जाती लेकिन कल जुग में कता बारता से काम नहीं चलेगा सुद्ध करनी और सुद्ध खानपान और सुद्ध कर्म जब करेगा तब लाब मिलेगा इसके लाबा लाब माने का कल्जु में कोई तरीका नहीं तुम राद दिन कितने दिन करते करते हो मैं किसी से पूछता हूँ भाई तुम किते हैं दिन से पूजा पाट कर रहे हो कि देवता की पूजा करते हो क्या वो देवता तुमको कभी मिला है तुमने उनका दर्शन किया है तो कहते हैं जब दर्शन नहीं हुआ तो उन्होंने तुमसे कुछ कहा तो है नहीं कि हमारी पूजा कैसे करोगे हमारी पूजा में क्या लगता है क्या हम किस चीज को सुईकार करते हैं जब तक उन नहीं मिलेंगे अपनी मनमुखता के आदार पर कोई भी काम करोगे उसका लाब आपको नहीं मिलेगा और यही कारण है कि कल्जू काजू विल्कुल खाली बैटा साब पूजा करना अतार होता है लेकिन उतो मिला ही नहीं आता है कोई बता दे पूजा करने वाला या करवाने वाला ये बता दे कि जिसके तुमने पूजा की या लोगों से करवाई क्या तुमको वो देवी देटा मिले वो भगवान खुदा गाड़ आपको मिला या जिनको तुमने सुनाया बताया उनको मिलवाया अपने तो ये तो आप पर पाप चड़ गया ये तो करजा चड़ गया कि मजदूरी बगएर काम के मजदूरी ले ली जब बगेर काम के मजदूरी ले लोगे वो कर्म कर्जा बन जाएगा और वो कर्म कर्जा आपको चुकाना पड़ेगा उससे कोई बच नहीं सकता जिनको आप भगवान कहते हो भगवान किस्ने नदी किनारे बैटे थे उनके पैर में काला निशान थे बहलिये ने दूर से देखा कि ये तो हिरने की आँख चुमक रहे आँख समचकर उसने बाट छोड़ दिया किस्ने का पैर चलनी हो गया एक दभ मत उप रो पड़े चिला पड़े बहलिये ने समझा सिकार हो गया दोड़ के आया देगा बगवान किसे चला रहे था उसने का बगवान ये अपराद धोके में हो गया आप छमा कर दीजे ये धोके में अपराद हो गया वेसे छमा करने का अधिकार तो हमको सर्ष्टी में नहीं है और वेसे तुम्हारा कोई करम भी खराब नहीं मैंने रामावत्तार में तुम बाली थे मैंने पेढ़ के हार से दोखा दे के आपको बाढ़ से मारा वो दोखा देने वाला करम आज हमारा तुम्हारा पूरा हो गया प्रेंच को अपने कीये के कर्म का फल देना पड़ा पर अए इनसान तु किस कफलत में बैठा नित ने कर खराब कर्म करता है। तुजे होश नहीं है कि एक एक कर्म का कर्जा तुझे भुक्तान करना पड़ेगा। अब एक कर्म करजा कौन चुकाएगा? क्या किसी के पाद युक्ति है? कि वो अपने कर्म कर्जे का निप्टारा कर ले? तब तुम्हारा कर देगा. जब अपने का यह नहीं कर पाए तो तुम्हारा कहां से कर देंगा? यही तुम को विचार करना चाहिए. यह कागज पढ़न पहने से कर्म कर जाँने हूं इथा, कागज पढ़ने से पर्मात्मा नहीं मिलता है। और ये कागज पर्मात्मा मिला भी नहीं सकती। किताबें परमात्मा से नहीं मिलाएंगी परमात्मा से मिलाने वाला समय का कोई संत मात्मा मिले उनके पात जाओ उनके चर्णों में खित्मत करो विंति करो पराथना करो अपने गुनाओं की माफी मांगो जब उनकी दयाव हो जाए तुमारे गुनाओं माफ हो जाए जब वो नाम का अधार देंगी क्योंकि जीवात्मा का अधार नाम है इसी को अन युगों में मंत्र गुर्मंत्र दिख्षा ये कहते थे लेकिन आज कल्जुग में सीधा है नाम दान नाम का दान देंगे दान लेंगे नहीं देंगे कल्जुग में दान लेने का भी धान नहीं है दान देने का भी धान अगर देते हो तो आपका सुप कर्म बरना है और जो लेता है उसका पाप कर्म बरना है तो ये भी नहीं लेने वालों ने यहीं नहीं सोचा कि हम ले रहे हैं इसका उतार कैसे करेंगी जिनका ले लोगे देना पड़ेगा खा लोगे खिलाना पड़ेगा अगर नहीं दिया नहीं खिलाया पिलाया कर्मों की अदाईगी नहीं की तो पता नहीं कितने जिन्म अभी आपको लेने पड़ेंगे बैल गोड़ा खचर गधा बनके ये कर्म करजा चुकाना पूरेगा इसलिए कल्जु में संत महापुर्सों ने जीमों के लिए जो आधार रखा है वो केवल ये देने को अन्यदान लेने को सत्तनाम तरने को दीनता डूबने को अभिमान ये चार सुत्री कार्कम कल्जु में इसके आवा कल्जु में जो भी करोगे उसका प्रतक्ष कोई लाब नहीं मिलेगा और आपको मिल भी नहीं रहा है और फिर भी आप कर रहे हैं अरे पूछना चाहिए इतने दिन हमने पूजा की वो देविदेउता मिले ही नहीं उनका दरसन हुआ ही नहीं उन्होंने को यासिरवाद कोई बरदान हमको दिया नहीं तो तुम्हें तो ये तलास करनी चाहिए जानकारी करनी चाहिए जैसे कोई रास्ता भूल जाते हो तो कितने लोगों से पूछते हो लेकिन ये जो भूल बटक का आपने पूजा की किसी संत महापुरूस से पूछा उनके करीब आप गए और उनसे आपने आरजू मिनत बिने प्रार्थना करके कभी पूछा है कि कल जुग में हम सब जिवों को क्या करना चाहिए ताकि हमको लाब मिले समय का लाब मिले समय का हमारा सबका काम हो जाए समय से हमारी जीवात्मा जगे परमात्मा से मिल जाए ये तो आपने किसी से पूछा नहीं और ना तुम्हें मालूम है और ना तुम जानकारी करने की इच्छा करते हो और जानकारी देने वाले वो सब पिछले युगों की जानकारी दे रहें पिछले युगों का पाट पढ़ा रहें जिससे तुम पढ़ने से तुम्हारा कोई काम नहीं होगा क्योंकि वो पाट वो सिक्षा उस युग के जीओं के लिए थे वो कल्जु के जीओं के लिए नहीं है तुम्हारे लिए तो सत्संग करो, सेवा करो और बजन करो कल जुके जुके लिए ये तीन सूत्री कारकम निश्चित है कि जब सत्संग सुनूगे तो सत्त की जानकारी होगी कि सत्त क्या है, असत्त क्या है, छूट क्या है, चल कपड क्या है आपको तब उसकी जानकारी होगी और बिना जानकार के जानकारी मिलती नहीं और बगेर जानकारी के आपको परते च्छलाब मिलता नहीं लेकिन आपने कभी अपने मन से इसा सुचा है साड़े साथ सो बरसों से संतमा पुरू साए तब से लगातार ये सच्चाई की जानकारी पूरे हिंदुस्तान में दे रहे चल चल करके तरबाजे तरबाजे आवाज लगा के बताते हैं हरे भाई एक कल्जुग हैं कल्जुग में कल्जुग की साधना करो तो लाब मिलेगा कल जूख मेब कल जूख के भगवान की खूच करो जानकारी करो तब उस नाम से तुम्हारा काम होगा लेकिन तुम उनकी बात सुनते ही नहीं है एक तौब आप जानते नहीं हो सहिए सच्छी अच्छी बात और संत महाबरूस अगर बता हैं तो हम मानते नहीं हो तो फिर काम कैसे होगा इसलिए संतों के बचन को एक एक बड़ी गंबीरता से विचार करके सुनो वो क्या कहते हैं वो लेते नहीं देते हैं वो लेने नहीं आए देने आए क्योंकि वो बिखारी नहीं बिखारी लेता है और दाता देता देने वाला दाता लेने वाला बिखारी तो जब लेने वाले बिखारी हैं अगर बिकारी से क्या आपका काम हो जाएगा अगर उनके पास होता तो तुमसे क्यों मांगती ये तो साफ जाईर है जो तुमसे मांग रहा सेवा मांग रहा दोती रोटी लंगोटी मांग रहा रोटी मांग रहा जो तुमसे सब कुछ मांग रहा, इसका मतलब उसके पास कुछ नहीं, वो बिखारी है, बिखारी से किसी बस्तु की उम्मेद कभी मत करना, यही तो तुमारी अग्यानता है, तुमारा भूल ब्रहम है, जिसको संद महापुरू दूर करने आए, कि भूल ब्रहम को दूर कर लो, सच्चाई को ले लो, ताकि तुमारे मनों जीवन में सच्चाई आ जाए, तुम सच्चे अच्छे चरित्रमान बन जाओ, अच्छे खान पान करके तुम साकारी, सदाचारी, ब्रमशारी बन जाओ, तो परमार्थिलाप पाने के अधिकारी बन क्या तुम्हारा काम उनसे मिलता जुलता है तुमको सुनाने का अधिकार किसने दे दिया ये मनमुक्ता से सुनाया था वो तो जब तच्छक काठा राजा परिश्शित का भई तच्छक काटा बचे गाने अब परिश्चित को चिंता हो गई मैं मर जाओंगा मेरा राजपार छूट जाएगा मेरा एक खजाना साथ तो उनको ये चिंता हो गई अब राजा ग्यानी था उस ग्यानी को कैसे कोई समझाए सच्चे ग्यान का अब फ्यास कैसे कौन कराए तब वो कि सुकदेव मुनी WIL जी को बिलाया गया उभीत रांगी के मात्मा ते लंगोटी धारी ब्रमशारी साकारी स्दाचारी ब्रमशारी थे इनको बिलाया गया कि इनका अशर प्रभाव राजा परिष्चित पर पड़ेगा इनका ध्यान उज़र से हट जाए तो कुछ दिन मत्रव्यानी सकून से रह सके अब कोई सुगदेव मुनी तो है नहीं सुनाने वाला और सुनने वाला राजा परिष्चित नहीं है तो बताओ काम कैसे होगा यह यह जो कताएं आप सुनाते हो यह आप समाद पर एक कोड डाले हो एक बोज डाले हो ना तुम सुगदेव मुनी हो ना तुमारे में त्याक तबस्या वहराग है ना तुम साकारी सदाचारी बरमचारी हो ना तुम परमाती हो तुम वह सुर्थी तुम्हारे बसका ये काम नहीं है ये जीवों का बाहर तुम अपने उपर क्यों लाद रहे हो हनंत जन्मों के लिए आना जाना अपना तैयार कर रहे हो तो आने जाने से छुटकारा लेने लिए कि आये हो कि आना जाने का बोजा अपने पर लादने के लिए आए तैरा सोचो समझो विचारो ये काम सुध्यमुनी का था अब राजा परिशित किसी को तच्छक काटा नहीं है तो तुम सुना किसको रहे है ये दबा राजा परिशित के लिए थी यानि तच्छक काटा उसका विधान समधान क्या था का कोई रिशी मुनी मात्मा आ जाए इनके द्यान को जो इनके अंदर बैट गया कि मैं मर जाओं का तच्छक काटा बस्ता नहीं है मेरा राजपट छूट जाएगा यह सब छूट जाएगा यह चिंता उनको ब्याप्त गई इस चिंता का निमारन कराने के लिए सुगद्यों मुनी को बिलाया गया जो यानि मत्तभ बीतरागी मात्मा थी ये बीतरागी मात्मों का काम है और तुम राग राग लिए गूम रहे हो अरे राग तो दुछका कहरन सता है तुम राग को अपनाओगे उसी दुख में तुम भी चले जाओगे सुनने वाले उसी राग में फ़स जाएंगे अवानु राग अप्रिम छूड जाएगा तुम को यह सब जानकारी रखनी चाहिए थी ना कोई राजा परिच्चित है ना किसी के तच्चक काटा है ना कोई सुख देमुनी है तो यह अला धुंद दरवार यह कब तक आप चलाएंगे जब तुमको किसी चीज की जानकारी नहीं है कोई अनभव आपने किया नहीं यह पढ़ना लिखना चातुरी यह तो काम सहल यह तो सबी कर लेंगे लेकिन काम इससे नहीं बनेगा किसे बनेगा काम देहन मन बस करन यही काम मुशकल जब तक यह काम नहीं करोगे आपको कोई लाब नहीं करोगे संद मापुरसों ने सच्चाई को समय से खोला और सब के कां तक अगाबाद पहुचा दी कि तुम्हारा कल्जू में सत्त कर्म क्या है सत्त धर्म क्या है सत्ती नीती क्या है सच्ची साधना सच्ची पूजापाट क्या है अबे सारी रिक इंदियों की पूजापाट यह कल्जू में नहीं है बड़े साफ सब्दों में कहा है जब तुम सरीर इंदियों से पूजा पाड़ तीरत ब्रत दान हमन जब तीअग गंगा स्नान करोगे तो क्या मिलेगा मान मिलेगा सामान मिलेगा समान मिलेगा अगर आत्मा से भजन करोगे तो भगवान मिलेगा ये भगवान पाने वाली पूजा और वो समान सामान पाने वाली पूजा अब तुम कौन सी चाहते हो भगवान पाने वाली पूजा पाड़ करना चाहते हो कि सामान मिलने वाला रे चाहे दोनों कर लो चाहे ये कर लो संत मात्मा किसी की यलोचना नहीं करते बलकि तोनों रास्तों की जानकारी दीते कि सरीर इंडियों से पूजा पाड़ करोगे उसका लाप सरीर इंडियों को मिलेगा और आत्मा से करोगे तो आत्मा गोला मिलेगा मन सरीर इंद्रियों से पूजा पाड़ किया जाता और आत्मा से बजन किया जाता बजन प्रभू के पास जाने की उक्ती है प्रभू को परमात्मा को पाने की उक्ती है और सरीर इंद्रियों से पूजा पाड़ करना ये सामान पाने की उक्ती है राट पाट धंदोलत मान सम्मान आपको मिल जाएगा पती पत्री बाल बच्चे मिल जाएगे लेकिन भगवान नहीं मिलेगा भगवान पाने की ये पूजा नहीं है भगवान पाने की ये साधना नहीं है तो कम से कम तुम्हें जहनकारी करनी चाहिए बहुर काल करिये सत्संगा तब ऐ होए संसे सब बंगा गुसामी मारा ने कहा बहुत समय तक तुछ सत्संग करो पढ़ो पढ़ाओ सुनो सुनाओ नहीं करो करनी का अन्भव होता है करनी का फल मिलता है और सुनने का कोई फल किसी को मिला हो तो बता दे अरे सामान, सम्मान मिल जाएगा लेकिन भगवान नहीं मिले न सुनाने वाले को न सुनने वाले को ये दूनों अदूरे रह जाएगे तुम्हारा जीवन विर्थ में चला जाएगा बहुत गई रही थोड़ी ओवे जाने वाली है अगर अभी नहीं सोचे तो फिर कब सोचोगे अगर मानो जीवन ये निकल गया तो दुबारा आपको नहीं मिलेगा मानो जीवन में जीवात्मा को अधिकार परमात्मा से मिलने का है और 83,99,9999,999 जिस्म सरीर ये जिब उनमें भी आत्मा है लिक्वन उसमें आत्मा को परमात्मा से मिलने का अधिकार नहीं है क्यों कोई सरीर एक तत्युका कोई दो तत्युका कोई तीन तत्युका कोई चार तत्युका के मानो सरीर पाचों तत्यों से परपूरे है चिती जल पावक गंगन समीरा पंच तत्या, रचित सरीरा, चलप्रत्य अगनी वाहिवाकास पांथ मसालों को मिलाकर बिचित्र कारी गरी से भगवान ने इस मनुस मंदिर को अपने हाँ से बनाया ये भगवान का बनाया और इट पत्थर वाला इंसान का बनाया वैं आपसे यही तो पूशता हूँ, तो भगवान अपने बाले में आएगा कि तुम्हारे इट पत्थर वाले में इट पत्थर वाले में कभी आया है, किसी को मिला रहे कोई बता दे, किसी को मिला है उन्होंने कहा जब धर्मसात्र भी कहते हैं आप उनको भी ठुगरा देते हो उन्हों भी उनके भी बात हम नहीं मानों अगर मान लेते हैं तो अब तक तुम्हारा काम हो गया होता है दर्मसातर भी कहते हैं आप उसको क्यों छिपाते हूँ क्यों उसे लोगों को गुम्रा करते हूँ इससे आप गुम्रा क्यों करते हूँ आपको इस पश्ट करना चाहिए ना हम बसामी बैकुंठे योगिना हर्दे नचा भगवान ने का हे नारत चाहा तुम हमको खोज रहे हो या लोगों को खोज रहे की युक्ति बता रहे हो वहां मैं कभी नहीं आया ना कभी आया ना कभी आऊंगा मैं तो आत्मा रूप से तुमारे सब के अंदर इसी मनस रूपी मंदिर में बठा हूँ मनस रूपी मंदिर में बठा हूँ आत्मा रूप में लेकिन इत पत्तर बहले मंदिर मकान में कभी नहीं आया ना कभी आयेगा वो मेरा स्थाम नहीं है तुम्ने ए धर्मसास्तिंदों को कहा माना यह धर्मसास्ति तो कह रहा कि नहम बसामी बैकुणते योगिना हर्देन अच्छा मंबक्तवायत्रिगांती तत्तर्तिष्ठामिन नार्दा ये सब आपको जानकारी दी जारी लेकिन स्वार्थ लोब और लालत में आप फस करके ये मानो जन्म को क्यों बिगाड रहे हो फिर आपको मिले गानी ये बार बार नहीं मिलता है गोस्वामी जी मारार ने कितनी महमा इस मनुस्त मंदिर की बताईए लेकिन तुमारे अंदर मनुस्त मंदिर की कोई महमा नहीं और इट पत्थर बल के मंदिर की महमा बताते हो जो जड़ है और ये चेतने परमात्मा चेतने की जड़े मैं आपी से पूँछ रहा हूँ परमात्मा जड़ाई की चेतन परमात्मा का जगाया नाम जड़ाई की चेतन परमात्मा का लोक जड़ाई की चेतन परमात्मा सताह जड़ाई की चेतन जब तुमको जड़ चेतन का की परिवासा नहीं मालू। तो पिर तुम जानते ही क्या हों? क्या आप जानते हों? कुज तुमें महारादने एक एक सब्द को उत्तर कांड में लिख करके सब के परिशनों को उत्तर दे दिया सब की समस्याओं का समय रहन कर दिया लेकिन दो मुत्रकान कभी पढ़ते ही नहीं है अगर उसको पढ़ो सारी संगाओं का समादान हो जाएगा उन्होंने सब कुछ लिख दिया हुआ कुछ बाकी नहीं रखा है और का इसका पठरन पाटरन नोलोकन करो तब तुमको निरक परक पहचान करने की सक्ति आएगी जब निरक परक पहचान कर लोगे और सत्थ को पगर लोगे सत्थ के संग के दोरा जब सत्थ का संग करोगे इसी को सत्थ संग कर दे सत्थ संग कोई गाना बजाना नहीं सत्थ संग कोई मनोरंजन नहीं सत्त का संग जिद दिन हो जाएगा ये जूट छूट जूट जाएगा छलकपड जूट जूट जाएगा पाक्षन चूट जाएगा ये बनावट ये बत्रब यानि सारी सारा जूट ये समात्त हो जाएगा और सत्त आपके पास आजाएगा जैसे सत्ता आजाएगा सारा बूल्ब्रमापका समस्त हो जाएगा तब ये मानो जीमन के बनने की सुरुआत होगी संत मापुर्सोने का गिरी बजरिया पाप की परस रहे यंगार संतना ते जगत में तो जर्र भरता संसाह अगर कल्जुग में संत मापुरूस ना आए होते तो जीवात्मा को कभी काल माया केते से निकलने का छुटकारा ही नहीं मिलता यह जब इसी नर्कों में पड़ी रहते यह चार खान चोरासी लाग नर्कों की उनिया जिसमें से केवल मानो सरीर को अधिकार और दिवी तुम्हारा गंदे खानपान में जारा गंदी संक्सोब्त में जारा गंदे कर्म करने में जारा ओ भी तुम खराब करने हैं तो आपको लाप कैसे मिली apenas यह तुमको खराब करने के ले मिला तुमना भाख ने क्या लिखा जितने सच्चाई के गिरंथे वो सब ये प्रमानित करते है कि करोलो जन्मों की तवस्या करोलो जन्मों के पुन्ने करोलो जन्मों की सेवाए जब जीव के एकत हुई उनका उद्ध होने का वक्त आया तब परमपिता परमात्मा ने आपको ये मनुसमंदिर बेट किया किसके लिए परमात्मा को पाने कीड़ी कितने ऐसे लोग हैं दुनिया में जो परमात्मा की प्राप्ति में सरीर को लगाए वो वेचारे जानते नहीं कि परमात्मा की प्राप्ति किस से होगी उनको ये पता ही नहीं है अब विचारे इस अंसार की बस तुमें उनको बेट करते रहते जब कि ये सब उनी का दिया हुआ उनी का दिया हुआ उनी को बेट करते हो इसमें तुम क्या देते हो तुम्हारी कौन सी कमाई है का तुम्हारे पास अगर नाम की सची कमाई है तो तो आप बेड़ कर सकते हैं वो भी जिस यूग का नाम लेते हो उस यूग में उस नाम से लाब मिलेगा दूसरे यूग में नहीं अगर एक ही नाम परमात्मा का होता तो फिर यह अलग-अलग क्यों आया इस पर भी आपने मिचार नहीं किया कि जब सत्यूग था तब हरी नाम था लेकि जब त्रेता आया नाम बदल गया राम नाम आ गया और जब दूपर आया तो राम नामी कदम किश्णाम आ गया यह अलग-अलग नाम के हुआ है यह सब प्रमानित करते हैं हर युग में निया पुरुस ने नाम को लेके आया और उस युग के जिवों को नाम का जब ना सिखाया जो लोग समय के नाम को लिया उनका काम हो गया और आपको यह भी नहीं पता तुमारे समय कल युग का क्या नाम है अपने पनी युक का नम लो अपने पनी युक का लाब उठा कल्यू का तो आपने पूछा नहीं किसी थे और आज तक आपको किसी ने बताया नहीं होगा कि कल्यू में बगवान का क्या नम किसी ने बताया आपको जब बताया नहीं किसी को जानकारी है नहीं वो नहीं आता है जो नाम समय का आया काम करके चला गया तुम्हारे बुलाने से वो नाम नहीं आएगा वो नाम का मापुरू मासक्ती वो अतार तुम्हारे पास नहीं आएगा वो तो समय से आये और समय से जिन लोगों ने उनकी बात मानी उनका काम होया और जिनोंने विरोध किया वो मारे गए यही तो इतियाद आपका है जब हेना कसिफ समय के हरी नाम को नहीं माना तो मारा गया रामर्ण जैजा भी दुआन कोई नहीं था लेकिन समय के जगाए रिशी मुनियों ने जो राम नाम जगाया उसको नहीं माना उसी भी रोध किया और संका की तो मारा गया दौपर में जब गुरू ने किस नाम जगाया लोगों नहीं माना भगवान किस ने स्वेम समझाया अपने मामा कंस को और अपने एद्वंसियों को कोई नहीं मानने को तैयार हुआ तो उन्त दो गत्वा उनको महावारत करके ये दर्ड देना पुड़ा ना मानने वाले दर्ड के अधकारी होते लाप के अधकारी नहीं होते और आप भी कल्जू का नाम जानते ही नहीं होते और किसी बित्वार ने आपको बताया नहीं होगा आफ्तर कि कल्जु का नाम क्या तो कल्जु को जिवों को लाम मिले तो कैसे मिले जब वक्त का नाम वक्त के जिवों का काम करता तो कल्जु का नाम मिले तो कल्जु के जिवों का काम हो लेकिन गोस्वामी जिमारा ने इसारा करके रामचीद मानत के उत्तर कान में कल्जु के नाम को बताया है कि कल्जु में कौन सा नाम होगा? क्या का होगा? बड़े बड़े सब्दों में कि कल्यूग बड़े साफ सब्दों में को गुरु बीने भावा एनिधी तरे ना कोई और जो बीरांची इस संकर्स में होई कि ब्रमा बिश्णु के समान कोई धन्वान और बर्वान किर्थिवान यसमान क्यों न बन जाए? लेकिन बगेर सद्गुरु के कल्जु में क्यों कोई जिव बहुसागर पार नहीं कर सकता यह नाम बेड़ा है नाम नाम नौका जो बहुसागर से पार करती है कल्जु में गुरु नाम बहुसागर को पार करने के लिए है अब यह है गुरु बीच में बैठा आगे जय पेच्छे देव लगा दिया आप संगा में आगए जय गुरु देव नाम कहां से आए अरे गुरु तो बीच में बैठा रहे है आगे जय यह सिष्टा चारक सम्मान सब्द है जय राम जय किष्ण जय नुमान सब क्या गयाप लगा थे तेव, पीछे तेव लगा तेव माने देने वाला जो सब को ते और तुम से बदल में कुछ न ले उसको कहते हैं तेवता और तुम्हरा ऐसा कोई देlection है जो आफसर लेता ना हो तुमें देटा हो तुम्हरे सब देने वाले सब लेने वाले पेरे बताते चड़ाओ ये चड़ाओ वो चड़ाओ अगर बती लगाओ भूल चड़ाओ ये तो लेने वाले ये लेवता है की देवता है अभी तक नहीं समझ पाए हो कि देवतागर्थ क्या और लेवतागर्थ क्या देने वाले कौन देवता जला सुन लो समझ लो सर पर्थम पर्थम देवता धर्ती ये धर्ती मा जिस पर बैठे हो ये हमारे सब के जीवन का अधार है ये धर्ती ये धर्ती देवता ये तो आप से रुपया पैसा मांगती इन कोई किराय मांगती लेकिन जो लोग धर्ती पर अधिकार गल देते हुए पैसा मनती लेकिन दरती मा कभी नहीं मनती और इस पर आप अच्छे बुरे पाप सबी करमिसी पर करते होटें लेकिन दरती मा कभी बदले की भावना नहीं रहती है। इसको कहते हैं दर्थी देवता दूसरा है सूर देवता सूरत सुबह निकलता है रावसाम को हस्तोता पूरे दिन प्रकास देता और एक पहसाब से नहीं मानता चंद्रमा पूरी रात प्रकास देता ठंदक देता और सबसे महत्मून जो जीवन सक्ती है आक्सीजन परजान करता लेकिन बदले में कुछ नहीं लेता ये हैं देउता और चोता है वायू देउता कितनी मंद सीतल हवा चलती एक पैसा आपसे नहीं लेती अगर सरकार की बनाई बेवस्ता का प्रयोग कूलर पंका एसी का करूँ तरन पैसा लग जाएगा बगेर पैसे आपको नहीं बिलिगा और पंचवा है शठा है यह जल देउता पंचवा जल देउता कितनी मुसलादार बारिस होती आपसे एक पैसा नहीं लेती यहां कोई पानी की बेवता कर ले बगेर पैसे आपको पानी नहीं देता कलजुक का प्रमान है रिशी मुनियोज ने पहले ह का जब दूद और पूत है और पानी ये जब विकने लगे समलो कल्जुक आ गया और कंगाली आ गई देशी आज ये तीनों विकरें दूद भी विकराए मुर पूत है यानि जो दहे प्रता ये बहुद अपने ललेकों को बेच लेघ़ने की तो प्रता है ये भी विकरा और पानी भी बिख्या जबकि भारत में कितनी नदियां कितने जलासे कितने कुए सब लेकिन फिर भी पानी 20 रुपए 10 रुपए किलो भी किरा है कि क्या है ये सब आपके सामने हैं मरसाना है देव रिश्बानी जो देवी देवताओं रिशी मुनियों ने कह दिया वो सत नहीं होता जब उनका कहा यानि जूट नहीं होता तो संत महापुरूथ जो सब से उपर के मंडल से आते उनका का कैसे जूटा हो जाएगा आपने तो समझा जी नहीं था समझ लेते तो तुम्हें सचाई मिल जाती लिक्के भी बताया गया कि वताब संत बचन पल्टत नहीं पलट चाथ प्रमांड चाहे ब्रहम अपनी प्रमांड की रचना में तब्दीली बदलाओ कि उन्हें कर दे लेकिन संत जो कहेंगे वो करके दिखाएंगी संतों की जमान दसा बेज होती है आपको ये जानकारी रखनी जाए अगर कल्जू का लाब लेना है तो कल्जू का इतिहास तो भी बना नहीं है इसलिए आपको पुराने इतिहास सज्जूत तेर्दा दौपर के पढ़ाए जा रहे हैं सुनाए जा रहे और तुमारा उनसे क काम होगा नहीं क्योंकि गुजरा हुआ जमाना आता नहीं दोबारा जो वक्त गरी समय निकल जाता वो दोबारा नहीं आता तो उसकी याद करने से क्या वो आ जाएगा वो नाम लेने से क्या वो नामधारी प्रगड़ो जाएंगी वो तो अपने समय से आए और काम करके चल अब उनका केवल इतिहास मुझूद है इतिहास पढ़ने से वो नहीं आएंगे इतिहास दोराने से तुम्हारा काम नहीं होगा उस समय का नाम लेने से तुम्हारा काम नहीं होगा गोस्वामी जी महारा ने सारे संकाओं का समाधान करने के लिए उनको रामचित मानस लिखनी पड़ी उन्हों तो घट रामान लिखी थी राम चीद मानुस उनको लिखनी पड़ी तो कि घट की बात तो कोई समझा नहीं जब घट का बेद वो जान गए अंदर में और जब परमात्मा का दरसन दीदार भी कर लिया तो सोचा चलो कल्यू के जिवों को बता दिया जाए उन की तो मुसीबत से पाया ठोकरे खाके पाया चलो कल्यू के जिवों को हम ऐसे ही बता देऊ को तब उन्हों ने राम चीद मानस की रचना की क्या उन्होंनों कुछ लिया था ये बताईए आप ब्रमा जी ने चार बेद लिखे क्या उन्होंने सेवा सामान दान देचेना रु प्यास ने की क्या उन्होंने सेवा सामान रुपया पैसा दम देचना मंगा था तो तुमको लेने का क्या अधिकार तुम्हारा तु लिखा है नहीं तुम्हारा कोई अन्वो नहीं तुम्हारी त्याक तबस्या नहीं तो तुम इसकी इसका मूल क्यों चुका रहे हो हो ये धर कार नहीं है तुमको है बता अगर तुमने कर लिया तो अगर तुमने नहीं किया है तो बताने से तुमारा किसी पर परवाव नहीं पड़ेगा कितने दिन से सिर्मत भागवत पुरान की रच यानि सब सुरे हंदुस्तान में सुनाई जा रही एक भी बेक्ति का सुधार नहीं हुआ एक को साकारी आप नहीं बना पाए सदाचारी ब्रमचारी नहीं बना पाए फिर तुमारे सुनाने का कोई मतलम नहीं है क्योंकि अधिकार ये सुक्तियो मुनी का तुम सुक्तियो मुनी नहीं हो नकली सुक्तियो मैं आपको सजा मिलेगी मैं पहले से इसारा कर रहा हूँ ये कामाबंद करते हैं उन्होंने जो लिखा था को केवल ग्यान अरजन के उद्धे से लेकिन तुम लोग जो सुनाते हो धनुप अरजन के उद्धे से ये तुम्हारा काम अच्छा नहीं है इसका बदला इसका खमेजा आपको भोगना पड़ेगा क्योंकि ये सास्त्र समाज के सुधार के जी और तुम धनुप अरजन में प्रियोग कर रहे हो तुम इसका मूली चुका रहे हो क्या तुमने कोई सास्त्र लिखा है चार बेच्छा साथ 18 पुरान 19 सुपरिसद और 36 रिचाहे ये तुमारी लिखी वूई नहीं है लिया जा तुमको उसका मूल चुकाने का कोई अधिकार नहीं अगर करोगे तो इसका खमेजा आपको भोगना पड़ेगा मैं पहले से इस सारा किया देता हूँ बात भी है मत कहना कि हमको किसी ने बताया ने ये कागज की ना हो है न तुमें पार करेगी न सुनने बारे पार जाएंगे एक कागज के नया बीच में डूप जाएगी तुम सब डूप जाओगी इसलिए नाम की नौका को पकड़ो जो समय की नाम नौका नहीं लगाई है उस समय के योगियों ने सज्जुग में लगाई और इसी मुनियों ने त्रेता में लगाई और गुरू ने दौपर में लगाई आज सद्गुरू ने कल्जुग में लगाई है जब कल्जुग की नाम नोका पर सवार हो जाओगे तो चले जाओगे कल्चुंग में आपको कुछ करना ही नहीं केवल संतों की बात माननी उन्होंने साफ सब्दों में कहा लेकिन तुम उनकी बातें नहीं सुनते हो तुमारी समझें कुछ नहीं आता इतना कुड़ा कर्चड़ा भरे बैटे हो के अच्छी चीज तुमारे अंदर रुखती ही नहीं जिसमें कोई खर्चा नहीं इस चर्चा का कोई खर्चा आपको नहीं दीना और सारे इंदुस्तान में मुप्त हो नहीं क्योंकि मैंने किया है तब बता रहा हूँ मैं पढ़ करके किसी को सुन के नहीं बताता हूँ मैं करके बता रहा हूँ ऐसे नहीं कि किस करनी का क्या लाब मिलेगा और कथनी का और बकनी का और सुननी का कोई लाब नहीं इसका कोई लाब आप नहीं मिला और मिला वो किसी को तो बता दे आज तक जो मिलना चाहिए वो नहीं मिला परची जी को संतुष्टी मिलेगी संती हो गई और मतलब तच्छका काटा वो चिंता समाथ हो गई क्या ये लाब किसी भी सिर्मत भगवत पुरान सुनने वालों को मिला है और सुनाने वाले सुख्देव मुनी थे वो जंगल में चले गए देने वाला परिश्चित राजा था वो मर गया तो ये लेंदेन कहा हुआ था लेंदेन किसने किया अरे इस पर भी तो विचार करो तुम ये क्या कर रहे हो कि उस समाच को अपने आप ऊपको दोका दे रहे हो और सचाई अच्छाई से बंचित रहे हो तुम्हेरा भी मानो जीवन ये विर्थ में चला जाएगा ये बाचने में समय क्रुछ करने ये आजने बाचने में काम कुछ नहीं होगा कोई भी काम आपकर नहीं होगा सुनाना कर्म नहीं है क्योंकि तुम उस कर्म करने के लायक नहीं हो वो सुख्दयो मुनी का अधिकार सुनाने का था जो भी तरागी मातमा थी और सुनने का अधिकार राजा परिशित को था ना कोई सुनने वाला राजा परिशित है ना किसी के तच्छक काटा है ये तच्छक कि दवा और तच्छक का ये समाधान था वो तो इस समय किसी को है नहीं समाज में किसको तच्छक काटा दर सारी समाज में ये बेख्यान कर रहे हो कि वो अपना समय खराब कर रहे हो और लोगों का खराब कर रहे हो ना तुम को कुछ मिलेगा ना सुनने वालों को कुछ मिलेग आप अपना समय बेर्थ कराब करें इसलिए हमारी तो प्रार्थना मैं प्रार्थना ही कर सकता हूँ मेरी ये प्रार्थना है गई सो गई और रही वो सम्हालो नए भी जाने वाली किसी का पचास, साथ, सतर परस निकल गए कल्जू में समय कितना अब तुम विचार करो कितना निकल गया और कितना रह गया और अभी आपने शुरुवात नहीं तुमने कल्जू का कर्म नहीं शुरुवात किया और अन यूगों का कर्म बता रहे हो और करवा रहे हो उससे लाप तुम नहीं दे पा रहे हो लब दे देते तो तो ठीक चलो भाई ठीक आप कराते तो लब तुम्हारे आथ में नहीं है तुम्हें देने का अधिकार नहीं है क्योंकि हरी नाम योगियों का अधिकार उन्होंने जगाया था ये सिता राम राम नाम ये रिशी मुनियों का अधिकार तुम रिशी मुनियों हो नहीं लिए जा इस नाम को भी बताने देने का तुमें कोई अधिकार नहीं है यह सब क्या है क्रिष्णाम यह गुरू का दिकार है तुम गुरू हो नहीं सद्गुरू हो नहीं तुम भक्त हो नहीं तुम केवल बाच्चा ग्यानी हो बाच्चा ग्यानी केवल पढ़ने वाले करने वाले नहीं हो करके तुमने आग तु कुछ नहीं लिखा मैंने इसलिए पूचा भाई स्रीमान जी आप बताएए आप पड़े लिखे हैं कि लिखे पड़े हैं यही नहीं जानती तुम पड़े लिखे हो कि लिखे पड़े हो जो लिखा है रिशी मुनी ने वो तुमने पढ़के रट लिया वो सुना रहे हो तुमने कोई सुनकर लिखा कोई अपना अनुभा समाच को दिया है समाच को लाप पाने मारा कोई अनुभा तुमारा है ये तो बिर्थर के काम हो गए आप आपको क्या मिला ज़िए तो मैं तो प्रार्थना करता हूँ सारे देश में जा जाके प्रार्थना किया लोगों को बताया है अब भी जागो यतन कुछ कर लो 84 का फेर बचा लो एमानो जीवन विर्थ में जा रहा विर्था गमा रहे हैं स्वासों की पूंजी ये दुबरा आपको मिला गया नहीं साफ सद्दों में कहा है कि सरीर का मतलब क्या है ये सरीर परमात्मा ने क्यों दिया आपको क्या कभी आपने बिशार किया है ये इतन का फल पिसेना बहाई औस्वर गोसल पर अंतितू खेदाई इस सरीर का फल पिसे बहुग नहीं है और तुम इसी में गावारो पिसे बहुग होगे तुम पहले ही बात पहली सिक्चा नहीं मानने है ये इतन का फल पिसेना बहाई स्वर का उस्वर्प अंतितू खडाई अगर स्वर्ग पहुँच गए पुन करमों के बहरा लिखा पुन चीडे मृतू लोके और जैसे पुन चीड़ हुआ फिर आपको मृतू लोक में डकेल दिया जाएक फिर करम करो फिराओ फिर करम को ओ और भी आवागमन है और लोग भी आवागमन से रहीत नहीं चाहे ब्रमा का ब्रम लोग हो चाहे विश्णू का विश्णू लोग हो चाहे सिव जी का सिव लोग हो चाहे राम का सागेत लोग हो चाहे किस्ट का गो लोग हो चाहे देवी देवतों का देव लोग हो ये भी अबागमन है केवल पुन्न केवल से आप महाँ जा सकते हो और पुर्ण का खजाना जब समाप्त हो जाएगा फिर आपको मृत्व लोग में डखेल दिया जी पीच के किसी लोग से जीवात्मा को अपने सत लोग जाने का अधिकार नहीं है अगर सत लोग जीवात्मा को पहुँचाना है तो मृत्व लोग मंडल में मानोतन धारन करना कुड़ेगा मानोतन के जानकर संत मात्मा की तलास करनी पड़ेगी उनको नाम की युक्ती उनसे लेनी पड़ेगी और नाम की कमाई करके आपनी जीवात्मा को सत लोग सचकन पहुचा सकती तुम तो दाम की कमाई में समय बिता रहें और दाम की कमाई ये करजा है अपने जीमन में लखो लोगों का खरजा ले लोगी उसके देने के लिए लखो बार जनम लेना पुड़ेगा ये कितना अनर्गल काम आप आप कितनी बली अग्यानता भूल प्रम में आपका जीमन जा रहा है और अभी तक आपने इस पर विचार नहीं किरा कि ये मिलत लोग कर्मों की अदाईगी का है जब जैसे कर्म करोगे तब तरह से सरी में आपको जनम दे दिया जाएगा इसलिए उसने जितने कर्म मनाएं उनकी कर्मों के भूग के लिए चारखान चोरासी लाग नर्कों की उनिया बताई इनमें आपको भेज़ेगा हर कर्म का फल इन्हीं उनियों में आपको भूगना पड़ईगा तुम देगा मेवी तो सोचो आज कल्यूमे तो मानो सरीर पाने वाला तुम कर्म भी नहीं कर रहे हो तुम्हारे कर्म सब राच्छ सी राच्छ सी खान पान करते हो भूल गए कुम करन बद कुम करन का बद भगवान राम ने क्यों किया कुम करन सराप पीता था मास खाता था इससे भगवान राम ने उसका बद कर दी अगर भगवान राम का कानून आद लगा दिया जाए तुम परवार समाथ में रहने बारे कितने लोग बचोगे तुम सब सरावी कहभाई हो गए तुमने राम जी का कुरोज नहीं समझा और कुम करन का बद नहीं समझा आकिकार क्यों मारा जबकि कुम करन समने बलवनता कुम करन समान धरती पर कोई बलवान नहीं आए लेकि राम ने ये उसका कर्म नहीं माना और जो गंदा खान पान किया उसके द्वारा उसका बद करती है क्या तुम सब लोग बद करने के लाएगा और भी नहीं सुन रहे हो अभी नहीं मान रहे हो तो ये कथा तो उन्हीं युगों की आप सुनाते हो जिन में लोग पाक साथ मिर्मल थे और उनकी उमर सरी की दस जार वर्स की तेरे तागी द्वापर में एक हजार वर्स की थी आद तो सो वर्स मिले हैं सो वर्स वाले को तुम एक हजार और दस हजार वर्स वाली कथा सुनाते हो क्या उसके बसकी है या कर सकेगा उसके पाद तो समय ही नहीं है तुम भी नहीं सोच पा रहे हो तो लोगों को सोचना क्या सिखाओगे पहले तुम करो फिर करना सिखाओ तुम्हारी बात का असर पड़ेगा प्रवाव पड़ेगा अगर तुम्हारे में वो कर्म नहीं है तो सुनाने का कोई प्रवाव आज के हो नहीं पढ़ रहा एक बिक्त को भी तुम ना सच्चा इमांदार बना पा रहे हो ना चोरी डेकेती चुरवा पा रहे हो ना साकाहरी बना पा रहे हो कोई सुबकर्म सुबकथा सुनाते हो सुबकर्म करने वाली और सुबकर्म किसी को तुम सिखा नहीं पाए हो तो तुम्हारे सुनाने का मतलब क्या हुआ पिर क्यों सुनाती अरे पहले परिक्षन करो कि इस कथा के लायक कौन है कल्जुग क्योंकि कल्जुग है सत्युक तेता दौपर की कथा सुनने की इन में सक्ति सामर्त नहीं है इन में निर्मलता पवित्रता चरित्ता बिनम्रता ये कुछ नहीं है ना तुमारे में हैं ना इन में हैं तो दोनों तुम बेकार हो तुम तो दोनों उसी प्रकार हो अंदा गुरू और बहरा चेला और होई नरक्मा ठेली मठेला बताने वाला सुनाने वाला गुरू बन गया वो भी अंदा है उसकी जीवात्मा की दिप यांख खुली नहीं उसने परमात्मा का दर्सन किया नहीं उसने परमानी आकात्मानी इस्वर मानी अनैत मानी उसने सुनी नहीं क्योंकि जीवात्मा का दिप कान खुला नहीं जब तुमने खुझ नहीं सुनी है बेद मानी क्या है अनैत मानी क्या है इस्वर मानी क्या है तो तुम दूसरों को क्या सुनाओगी, कुछ जागे नहीं हो, तो सोने वाला कभी नहीं जगा सकता, जागेने वाला ही जगाएगा, जो बहरा है, जिसने सुना नहीं, वो कभी नहीं सुनाएगा, और जिसने सुना है, वहीं सुनाएगा, यह सब जानकारी आपको रखनी था पहले जानकारी करो जानकार बनो तब जानकारी दो यह पढ़ना और रटना यह जानकारी नहीं है जानकारी है करना और कराना इसे जानकारी करे अभी तुम यहीं नहीं समझ पायो कि जानकारी की परिवासा क्या जानकार किसे कहते है वो किस तरफ का जानकार वो भोतिक जगत का जानकार कि आद्यात्मी जगत का जानकार है यह तो जानकाई तुम्हे रखनी चाहिए ना तुम भोतिक ही जानते हो ना द्यात्मी जानते हो अगर भोतिक जान जाते है तो बहुतिक सामन में फस्ते नहीं तुम तो इसी में फस्त रहें तुम तो किराए बन किराए चट्टू बन गए किराए लेने लगे तो आप ये कर किया लए हो और तुम्हेरा कोई परवाव समाज पर पढ़ता है एक भी आदमी नहीं सुदा रहा तुम अपना भी समय बिर्थ के बढ़ता है यहां बरवाद कर रहा हो और सुनाने वालों का भी समय बरवाद कर रहा हो क्योंकि तुम कुदे नहीं सकते हो तुमने कमाई की नहीं है तुम्हारे पास अत्यात्म की और नाम की कोई कमाई नहीं लियाजा आप इन सुनाने वालों को क्या दोगे कर जाओ लादो लोगे कितने जन्म लग जाएंगे इसको ढूने में इसलिए हमारी प्राथना स्विकार करो तो आपके लिए अच्छा हो जाएगा नहीं तुम जानों तुम्हारा काम जाने मैं तो सही सची अच्छी बात सुनाने के लिए आया हूँ और सुना रहा हूँ सारे हिंदुस्तान को बता रहा हूँ कि मैं ये करो पहले आपसा कारी बने हूँ क्यों? हमारे भारत देश का ये नियम है जराज जैसा करो आहर वैसे बने बिचार आहर से बिचारों का जन्म होता ये कथा सुनाने से बिचारों का जन्म आप नहीं दे सकते नहीं कर सकते वो तो आहर के दान पहले इनको साकारी बनाओ सुनने के लाइक बनाओ समझने के लाइक बनाओ करने के लाइक बनाओ जब ये साकारी हो जाएंगे तब सदाचारी हो जाएंगे जब सदाचारी बन जाएंगे तो ब्रम्चारी बन जाएंगे तो ब्रम्चारी बन जाएंगे तो ब्रम्चारी बन जाएंगे ये तो आप बताते नहीं हो जो बताना चाहिए क्योंकि तुम खुद नहीं जानते हो खुद साकारी, सदाचारी, बर्मचारी नहीं हो तो ये सिख्षा तुम दूसरों को कैसे दे सकते है तुमने खुद इसका लाप प्राप्त नहीं किया है दूसरों को लाप आप कैसे दे सकते है इसलिए हमारी इस बानी को आलोचना मत समझी है यह सची सीख है अब यह है सत्य करवा होता है सत्य करवा होता है कि इनको स्वार्थी लोभी लालचियों को तो हम सत्य करवा होता है लेकिन अच्छे सचे इमानदार चर्वान भक्तों को सत्य मीठा होता उनको मीटा लगता वही लेते हैं आग बगर भक्त हो तो तुम को पहले भक्ती की परिवासा सुनी चाहिए कि भक्ती की परिवासा क्या है जिसने भाव विचारों की सारी सक्त किसी को अर्पन कर दी वो उसका भक्त गलाता और उसके नियम कानून को बानना अच्छर सा उसके अनुसार जीमन को निकालना ये उसकी बक्ती होती है बिना बक्ती के कोई सक्ती नहीं और बिना सक्ती के कोई मुक्ती नहीं अगर मुक्ती पाना चाहते हो तो पहले बक्ती करो अब वक्ति बिन देखे की नहीं बिन देखे की कोई वक्ति नहीं वक्ति देख के की जाती तब तो वक्ति का लाब आपको मिलेगा और ये अंधी वक्ति जो कर रहे हो ना वो दिखा जिसकी वक्ति कर रहे हो तुम्हारे सामने कभी नहीं आए, बुलाने पर भी नहीं आया, पिर भी विचार नहीं करते हो, कि क्यों नहीं आया, यहा किसी को बुलाओ, और दो-तीन बार अगर ना बोले, तो आपको संका हो जाते हो, कि एमसे नाराजे क्यों नहीं बोला, फिर उसकी नाराजगी का पता लगाते हूं लेकिन परमातमा खुदा देवी देटा आप बर्माबिश्टू मादे। अनुमान संकर कोई नहीं आपको मिले तो तुम्हें संत मातमाँ से जानकारी लेनी चाहिए कि मैं रोज परात्ना करता हूं रोज पूजा करता हूं रोज सामान उनके नाम का खर्च करता हूं लेकिन आद तक वो कभी नहीं आए जिरह नहीं हमारा इसका कारण बतादो कि हमसे नाराज क्यों तो संत मान कों Gregão्吉 बताएं इसका कारण क्या है उनके पाथ तुम जाते नहीं हो उनसे थुम लिए रोट करते हो उनको पहचांते नहीं हो तो यह तुम्हारा जीमन बिर्भ میں चला जाएगा, फिर दुबारा आपको मिलेगा नहीं जैद pits, वो तुर आपको बताने आए, और बतागर कुछ लेने नहीं आए, वो देने के लिए आते हैं, वो बिकारी नहीं, वो साल सा वासा होते, वो लुटाते हैं, देते हैं, लेते नहीं, आपने देख जब से तुम इच्छेतर में पैदा हुए हो कोई तुम्हारे गाउ में परसाद देने आया तुमको तुम्हारी बीमारी परेशानी कश्टों को दूर करने के लिए कोई परसाद देने आया कोई नेता आया जिसको चंदा नोट बूट तुम सब देते हो मेगाई बरते हो बेरूजगारी सहते हो और मतरब टाइक्स ये सब आप देते हो लेकिन कोई तुम्हारे दुख तकलिब में तुम्हारे गाउ आया या जिसको दान दचना दोती रोटी लगोटी देते हो कोई मात्मा लाल पीले कपड़े दारी बार रखकर तुम्हारे गाउं आया कि तुम परेसानी बीमारियों में हो चलो ये दबा ले लो अगर कोई सची पूजा की होती तो पूजा का लाब होता कोई भक्ती चेतन की की होती तो सक्ती होती और उस सक्ती से लोगों के कस्त मुसीबत दूर करने के लिए कोई न कोई आधार जरू बना देती परसाद एक आधार है मैंने पूरे हंदुस्तान में बाटा है आद भी बाट रहा है यहां भी रोज माटता हूँ सब लोग आते हो देखते हूँ किसी ने आध तक आपको परसाद दिया किसी ने परसाद बनाया अरे परसाद बनाना यह किसी के बसकी बात है परसाद बनाया जाता परसाद खरीदा नहीं जाता यह पेड़ा पर भी बता से चीनी फल फूट खरीदे जाते है परसाद बनाया जाता पनाएगा कौन जिसने अपने सद्गुरू को खुश कर लिया उनके आदेश हुकम का पालन करके उनके बच्चनों पर चल कर जिसने अपने सद्गुरू को खुश कर लिया को सद्गुरू की दुआ दिया किसी बस्तु में प्रवेस करके जीओं को लाप दे सकता है को लाप देने का अधिकारी तुम्हेरे किसी के पास हिंदुस्तान में कोई ऐसा नहीं जो पुरसाद आपको बना की इस समय कोई नहीं तब ही लोग कहते हैं पुरसाद खरीद के लिया वो नहीं बना सकते हैं खरीद के लिया अब पुरसाद दुकानों पर कोई नहीं बनाता वो तो बेस्ता पुरसाद बेचा नहीं जाता पुरसाद दिया जाता पुरसाद लुटाया जाता मैंने पूरे हिंदुस्तान में लख़ो कुंटल पुरसाद मैंने दे दिया लोगों को उसके बदने कुछ है कोई जी ये जगे जगे सब उदे रहा है हिंदुस्तान का कोई बिट्टी किसी मत का और किसी धर्मजेब का ये नहीं कह सकता कि हमारे साथ कोई मतभेत किया गया क्योंकि हमारा मनो इंसानी नाता मेरा कोई जाती का कोई अरमदरम करम का कोई बाहर का रिष्टा कोई सरीर का कोई रंग रूप का तुमारे रुपए पैसे धंदोलत का मेरा कोई रिष्टा नहीं है मेरा रिष्टा है तुमारी जीवात्मा से जो परमात्मा की उससे मेरा दिलता है कैसे जगेगी कैसे कर्म उतरेंगे जो चड़ गए तो तुम तो मालूम नहीं किस तरीके से उतारा जाएगा कैसे तुम को पाक सामने मल पविस्थ किया जाएगा तब तुम पाने के अधिकारी बनोगे भगवान राम ने क्या का वो तो तुम कथा सुनाते नहीं हो कि मुझे कोन पाता है दांदे चिना देने वाला मंदिर बनवाने वाला गंगा नाहने वाला किते नहीं कोन पाता है कि निरे माले माने इत जन सो मुही पामे काम को न जाति वाला न रूप वाला न धन वाला मुझे पाता है जिसका मन निर्मल पापसाथ पगित और निर्मल मन जन वो मुझे पाती और तुम्हारा तो सबका मन गंदा मन की गंदगी दोने का तुम्हारे पास कोई उपाए कोई साबुन तुमने बनाया नहीं जो मन की गंदगी उतारोगे जब तम मन की गंदगी उतरेगी नहीं कुछ आपको मिलने वाला नहीं ये बात क्यों नहीं बताती क्योंकि तुम्हारे पास उसका उपाए नहीं लोग पूछेंगे वह आप बताए तुमने कभी किया हो तो बताओगे या करके लाप प्राफ्त किया हो तो तुम दूसरे को लाप दे सकते हो जब तुमें खुदी नहीं मिला तुम दूसरे को क्या दे होगे आगे गुस्वामी महरान ने सारी संकाओं का समदान लिखा है कि बगवान कावास किसके हर्दे में ह Tower ब्रह्मर के हर्दे में चत्री वए सर्जिन कहते हैं मंदीर बनाने वाला मैजिद कहते हैं कंगनाने वाला कहते हैं क्या लिखा कि जाती पांती इधन धरम बढ़ाई औकूल परिवा रे सुक्द समुदाई कितना साब लिगा तुमारे गर में लिखा पड़ी जाद पांते धर्म बढ़ाई कुल परवार सुखत समदाई इन है त्याग जो इतनों का परिष्टियाग कर देगा उसके हर्दे में बगवान कहरे मेरा वास होगा और तुमारे आँ सबसे कठी जाद या पमाना यह जाद पांत की खाई तुमने खड़ी कर दी इसी को पार करना तुमारे बस की बात नहीं इससे अलग होना तुमारे बस की बात नहीं है तुमारे को भी का मानते रामार को मानते रामार की नहीं मानते राम को मानते राम की नहीं मानते मंदिर को मानते मंदिर की नहीं मानते कठा को मानते लेक कठा की नहीं मानते करता किसलिए बेवादानी पेदर ब्यास ने लिखी हो भी 88,000 रिश्यों की मंत्रा से नहीं सारन में यानि मत्तब सिर्मत भगवत पुराल की रचना की गई थी आज उसी 88,000 रिश्यों की तब भूमी पर मैं ये आस्रमों का निर्मान कर रहा हूँ ये भी नहीं सारन जहां बढ़े हूँ ये सब नहीं सारन तीन आस्रमों का निर्मान कर दिया और आप से कुछ मांगा नहीं कोई बता दे किसी देत आंद रचना रुप्या पैसा सामान मेंने मांगा किसी देत होती रोटी लंगोटी मेंने मांगी यह इतना बड़ा काम देगिया और यह संपूर लोगों का रामसाला के लोगों को अपने आपको धन्न मानना चाहिए कि तुमारे गाओं का तुमारा नाम मैंने पूरे इंदुस्तान में पहुँचा दिया और आप से कुछ नहीं मांगा कुछ नहीं मांगा तो गम से गम ऐसे पवित्र धार्मिकार में आपको स्योग करना चाहिए देखतो लोगों ने ऐसे काम के लिए आस्रमों के निर्वार के लिए मंदिनों के निर्वार के लिए धर्मस्तलों के निर्वार के लिए लोगों ने दान दिया अब मैं पैसा दे के जमीन लेता हूं तानुमान में नहीं लेता हूं पैसा दे के अरे पैसा ले लो अपनी इस जमीन को या अपने धर्म के काम में लगा दो जमीन कहीं नहीं जाएगी तुम्हारे गाओं में रहेगी तुम्हारे काम आएगी तुम्हारे बाल बच्चे ओलादों के काम आएगी मैं क्या जमीन को उठा के ले जाओंगा मैं क्या जमीन ले जाओंगा जो कुछ करूँगा असर तुम्हारे आप तुम्हारे बाल बच्चों के लिए करूँगा आगे आने वारी पीड़ी के लिए करूँगा ये जमीन की कोई उठा के ले जाने वाली चीड़ी फिर भी तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा जो नहीं आ रहा तो तुम जानो तुम्हारा काम जानो दुनिया के लोग कहां कहां से बीस प्राम्तों से लोग यहां कारकम में आती वो लूटके ले जा रहे हैं और तुम चीराग के नीचे अंडेला बन के रह जाओगे ऐसे लाब तुमको मिलना चाहिए सर पर थम मैंने परीता तुमको दी पहले इन लोगों को लाब मिले इनके आँटी भूमी पर मैं यह काम कर रहा हूँ इनको पहले लाब मिले लेकिन जब तुम आँखे बंद किये हो कानों को बंद किये हो न सुनते हो न देखते हो न करते हो तो फिर लाब पाने के अधकारी आप कैसे बनोगे काम तो हो जाएगा काम कोई नहीं रोक सकता हमारा काम तुम्हारे बसका नहीं जो रोक दो मैं अभी तुम्हारे अंसार काम कर रहा हूँ और जी दिन अपने पर आ जाओंगा तुम्हें अदिखाई नहीं दोगे अभी तो मैं तुम्हारे अंसार चलना हूँ साइज अब समझ जाएं साइज अब समझ जाएं अब जाएं अब लाब लेना सुरू कर दे अब लाब ये ले ले जब तुम नहीं लोगे तो दुनिया के लोग तो लूट के ले जाएंगे वो तुम नहीं के ले जाएंगे और ले रहे वही आपको कहां दिखाई दी था ए भी नहीं समझ पा रहे हजार जार दो दो हजार रुपए खर्च करके अपना काम बंद करके बाल बुच्चों को छोड़ कर यहां आ रहे अगर कुछ मिलना ही रहा तो ऐसे कोई आ रहा है यह सब तरह पालाब इनको मिलता कोई ऐसी की नहीं जो उनको ना मिले यह सब दी जा रहे है और तो तुम्हारे लिए भी लेकिन तुम जब लेने नहीं जानते हो हम दे रहे हैं तो रखना नहीं जानते हो तो फिर तुम्हें म जये गुर्दे जये गुर्दे । जये गुर्दे जये गुर्दे दो औा इस नाम की परिच्छा कर लो कोई मुसीवा तापती बिमारी कोई कष्रचा पर आ जाे जिनकी आपने पूजा पहले उनका नाम लिए मैं तो अला अलो चना किसी की करता नहीं उनका नाम उनको बुलाके और कहो हमने तुम्हारी बहुत पूजा की तुम्हारे पर रुपया और समय सामान मैंने बहुत खर्च किया ऐ 새ाद करो, तुम हमारी बुद्थी को ठीकर दे, हमारे बुद्थी को ठीकर दे, हमारे मन की गंधी को निकाल दो, इतना गाम आप कर दीजिए, अगर वो न करें इंकार कर दे कि मेरे बसका नहीं है तो आप ये गुर्दो नाम लेके देखे पहले सब नाम ले लो ताकि आपको ये नह रह जाए कि मैंने ये नाम नहीं लिया ये नहीं सब लेके देख लो जब तुम्हारा काम कहीं से ना बने में तो परिशचा के लिए पे आपको मुका दे रहा हूँ इस नाम की परिशचा करके देग जो काम कहीं से नह बने और जो जोगर दे नहीं बन जाएं तो मन लेना की भाई यहां मैं सचा है लेकिन मनोगे अब जब परेज करो जैसे डाक्टर कहता दवा तुमारी ठीक लेकिन परेच करो कि तो लाब देगी ने लाब नहीं देगी तो इसमें परीज है कि आपको साका आरी रहे अंडे सराब को समान समचली अंडे का प्रियोग आप नहीं करेंगे दूसरे के धन इस्तरी से दूर रहेंगे पती से और किसी की निन्दा लुचना बुराई नहीं करें अगर आप परेच करना सीख जाएं मैं दावे के साथ कह रहा हूँ जो तुमारा काम कहीं नहीं हुआ वो काम इसास्थम से होगा और ये ज्छन्डे से होगा और जे गुर्दो नाम से होगा एक आम हो जाएगा और आपको कुद देना नहीं मुफत ये मुफत में लाव है ये लेने वाला दर्वार नहीं देने वाला ये तो प्रेमी मानते नहीं जवर चस्ति कहते कि हमारे पास समय नहीं है बाल बच्चों को छोड़कर कैसे मैं आ रोज आऊं या रहूं या इस परचार कार में सामिलूं तो ऐसा गरो हमारी कुछ कमाई ले लो और इसी अच्छे काम में लगा देना ताकि हमको भी इस परचार पसार का कुछ लाव नहीं तो हमने गा भई ऐसी तुम्हारी कोई भावना है कोई इच्छा है कोई सेवा सरदा है तो मैं आपका ये दिया हुआ गारी कमाई यहीं नहीं नहीं शारर में सब लगा दो और लगी आपके सामने ये आस्रम जबीन देख लो ये निर्मान खार ये सबाव की गाड़ी कमाई से हुआ जो आपने हमको अपनी इच्छा से एक रुपया दो रुपया दस पी पचास सव हजार जो भी दी सब इसी पर लगा और बनके तैयार हुआ तो आपके लिए मैं क्या गरूँगा मेरे तो कोई बीबी बच्चा है ने मैं करूँगा और जितना कुछी ये पेना ये सबाव का है मेरे नाम एक इंच चमीन भी दे ये काम मैं नहीं करता हूँ क्योंकि मैं कोई लेके तो नहीं जाओंगा काम करने का आदेश हुकुम मिला है उसका पालन कर रहा हूँ और आप सबसे उस काम में लगने की परार्थना करता हूँ कि आप भी इसका लाब उठा लीजिए बागी हमारे कोई से मता हूँ इसे कोई नहीं मता हूँ मैंने पहला आद स्रम आपके नहमी शारर्ण में जेगरदेवाद यहत्मि आस्रम गुर्दवरा सठ गुर्दहम नहमी शारर्ण सिता पुरॉत बिस किलो मीटर पर ये दूसरा जहां बैठे हूँ जेगरदेवाद यहत्मि जिना अस्रम ये भी आपकी गारी कमयी सी कि गरीबों की एक एक रूपय ददस रुपए से ये कारू हो रहा है मैंने किसी दे एक रुपया भी ना पहले कभी मांगा ना आज मांगता हूँ ना आगे भविस्वे मांगूँगा क्योंकि हमारे गुरु ने मुझे बिखारी नहीं बनाया इसलिए मैं ये काम नहीं करते आप देते हो तो आपका काम आपके बैठने की जगए आपके रहने की जगए आपके मतलब भंडारा बोजन करने की और बजन बाओ साधना करने की और सरसंग सुनने की ये सब जगए आपकी बनाई जा रही क्योंकि आगे बहरी बीड़ा आएगी इतनी बीड़ा आएगी लोग दाते तले अंगली दबा के रह जाएंगी कि ये क्या हो गया उसी काम को करने की ये तैयारी है ये भी तैयारी है वो तैयारी का लाप तुम्हें में देगा क्योंकि तुम्हारी गारी कमाई से ये जमीन तैयार हो रही ये आवासी बे उस्ता सब्बन नहीं यहां पर आगे भविस्त में लाखो लोग आएंगे उसका लाप तुम्हें मिलीगा क्योंकि सहयोग तुम्हारे सहयोग से निर्मार हो रहा है इसका लाप है इसरे प्रेमी कर रहे हैं उनको सामने लाप मिला है मैं तो कुद लेता ने में को रखता हूँ हमें कोई जरूवत नहीं मेरे नाम कोई किसी तरह का बैग बैलेंस कोई खाता नहीं कुछ भी ना मेरे पास कोई बखसाती जोरी मैं जैसा बैठा हूँ बस इतना ही मेरे पास अबी आपका दिया। ये कपड़े जो पहरे हैं ये सब आपके दिये हुई एक रोटी दो पहरे एक साम मत दो रोटी का खरचा वो भी आप देते हुए मागी कोई दूद है कोई घी है कोई तेल तला ये भोजन मैं नहीं करता हूँ ये मेरा बोजन नहीं है बहुत सादा मेरा बोजन गरी से गरीमाद भी नहीं करी कभी कभी मैं नमक रोटी खाके रहे जाता हूँ क्योंकि इसमें सब कुछ है क्योंकि कल्जुग में अन्ड कोस में प्रान है कल्जुग में अन्ड में प्रान है बसन मिल गया काम हो गया इस Heather से कामी तो लेना है अगर लोटी से एक काम करना तो बहुत सथा इस तो कुछ देना नहीं धर दर जी इसमें कुछ डालना ही नहीं ताकि इसमें कोई भीकार परदा नहो और भीकार नहीं है ये तुम कैसे जानोगे तो ऐसास करके छू करके मतब सुन करके यह सब तुम्हें पता चल जाएगा कितनी ठंड़क है कितनी शांती है यह तुम्हें खुदी पता चल जाएगा दरस परस मुक्वन्यन पाना दरसन से इस परस से जूठन प्रसादी ले करके ये सब तरह से आपको जानकारी दी जा रही कि दोखा मत खा जाना ये सब तुमारे सामने बुरा हमारे आँ कोई पर्दा नहीं है वैसे तो मर्यादा का पर्दा है वैसे कोई मर्दा दिखा उटी नहीं दिखा उटी कोई पर्दा नहीं मर्यादा के लिए तो पर्दा जरूर ये कपड़े भी आपने दे दिये ये भी आपके दिये रोटी भी आपकी खाता हूँ और आपके काम में लगाऊँ जिती जले तुम्हारा काम हो जाए ताकि मेरे पर कोई तुम्हारा दिया हुआ करजा ना लग जाए मैं भी तो खर्जे की ख़दा की कादिहां रखता हूँ तबी तो रात ही लगा कितनी मेहनत कर रहा हूँ इतनी उम्र में आप ये दे गए और उसी से काम हो रहा हुआ था सब काम करके दिखा दूगा कैसे काम होता है लेकिन आप लगे रहे ताको आपको समय का लाप मिलता रहे किसी लाप से यानी जीव बंचित न रह जाए पर यास तो मेरा ये कि हर तरफ का लाप आपको मिल जाए और मतलब बहुत ही साध़ी के साथ कुछ आपको करना नहीं केबल पढ़े रहो दरवार में दक्का धनी के खाओ और कभू तीन द्याल के बनक पढ़ेगी का तुम दरवार में पढ़े रहना तुम्हेरा इसी से काब हो जाएगा लेकिन संका संदे बूल पना गया तो फिर नहीं तो फिर काम नहीं होगा वाद तो पहला दिन है इसलिए संसन तो मैं कल से प्रार्म करूँगा तुमकि अभी लोग भारी संख्या में आ रहे हैं सब लोग आ जाएं तो मतलब या नहीं सब को संसन मिल जाएं पीड तो इतनी होती यह जिगह नहीं है इसलिए मैं अभी पूरवांचल का दोला करके आया वह लोगों को दरसन सश्व मिल गया तो उधर से कम लोग आएंगे और इधर भी पूरा भी पीली बीत में दिवाली कारकम के आया तो चार-पांजी ले वहाँ उनको दरसन मिल गया और सश्व मिल गया और यहां तो हमेशा ही होता रहता तो इसलिए और यह तीन जगे कारकम तो कोड़ात्मक कारकम है यह तीन जगे सश्व संग यहां होगा भूम पूजन वो देयाल आस्रम जो हर्दोई में पढ़ता है वहाँ पर और पानी किनल संसकार विवासादी वो सद्गुर्दाम में यह तीनों आस्रमों में कारकम चल ला है अब आप देखिए किस ते दिनों एक जगे बेवस्ता करना मुस्किन होता है यहां तीनों आस्रमों पर यही बेवस्ता जो यहां देखते हो इस से अच्छी सद्गुर्दाम में और वहाँ भूम पूजन का है वो 27 तारीक गुर्णानक जेंती है और कार्थिक पूर्मा है उसमें उस द्याल भूमी का भूम पूजन होगा उस द्धर्थी को सुद्ध किया जाएगा ताकि सद्धी उस द्धर्थी पर भी जीमों के हित का काम होने लगे इसलिए पहले भूम पूजन होगा द्धर्थी मा की पूजा और यहां पर तो आद्ध्यात्मी सफसंग होगा क्योंकि यह द्यातमी ज्यान अस्रम है अद्यातमी ज्यान पाने का यह स्थान है इसले सथसंग याँ हुँए और सथगुर्धाम वा पारी के रह समस्कार जहां से जीवन की सुरुवात होती है तो अंजान प्रेमी यह एक अस्रम में प्रवेस करने जा रहे वो काम सद्गुर्धाम से लोगा 27 तारी को दो साधियां संबन्न होंगी लेकिन सथसंग है हो सकता है कि 27 तारी को जो सथसंग असल महां बनके तयार हुआ उसका उद्गाटन है उद्गाटन है अब पड़ी के ने संसकार है तो इस वास्ते है 27 का कारकम हो सकता वो तो इस्तित पर इस्तित के हमसार अगर कोई इस्तित एखूंगा तो नहीं तो यहीं हो तो अभी आद तो पहला दिन है तो मैंने थोड़ी सी जानकारी आपको दे दे और आपका दरसन करने आ गया कहां पाए हैं मिल नहीं पाए तो अभी सबसे मिलोंगा ताकि आपको संतुष्टी हो जाए वे गये थे हमसे मिले अब मैं भी संतुष्ट हो जाऊंगा कि हमने सब को दरसन दिया और सब को परणाम किया और यह महापरसाथ जो हिंदुस्तान में कई नहीं मिलेगा तुमारी बीमारी परिसानी दुखदर मसीबत दूर करने का यह महापरसाथ वो भी रोज मिलेगा रोज मिलेगा रोज जे गुर्देव जे गुर्देव जे गुर्देव जे गुर्देव नाम किसका प्रभुका जे गुर्देव नाम किसका प्रभुका प्रभुका प्यारा नाम अब आप लोग खड़े हो जाओ खड़े हो जाओ पिरमियो बहुत देर से आप बठे हो जे गुर्देव जे गुर्देव नकोई यहाँ आए हो कोई ने कोई परमारती सेवा जरू करो जहां बता दी जाए सुबह बता दी जाएगी तो दिन बार आपको मुका दे दिया सेवा का और इस साम को ससन कोई चीज़ आपकी छुटे ना और सुबह साम दोनों वक्त साधना परमू पराप्ति का रास्ता जो नाम की कमाई आपको मिली है उसका अभ्यास करना सुबह साम मनुस मंदिर में बाइट कर आत्मा के गाट पर परमात्मा का भजन ये सच्ची साधना ये मानो जीमन का सच्ची पूजा है सुबह साम दोनों वक्त करो अभी गंटा संग बजेगा आप लोग साधना पर बैट जाएगा ये सब याँ सीख के जाओ अपने पने घरों में जितना समय जादा जादा दोगे उतनी जल्दी ये प्रगट हो जाएगा उतनी जल्दी ये लाव तुमारे पास आजाएगा लेकिन सर्थ ये है कि साकाहरी हो जाओ मन बुती चित तभी रुकेगा जब फूर साकाहरी हो जाओ अभी तो मोटा मोटा आपको बताया गया साकाहरी का चेतरफल बहुत बड़ा है अभी तो मुर्दे मांसे आपको अलग रेने के लिए कहा जारा, लेकिन जब ये बैहाज पूरा हो जाएगा जो जिन्दे मांस को से भी आपको छोड़ना पड़ी ओभी मांस आहार ही आप से स्रीर को स्रीर से लगाओ बढ़ गया इतना की छोड़ नहीं पा रहे हूँ, स्रीर भी तो मांस का लो थड़ा है तो मांस मांस से सम्बंद कर रहा है यह भी मांसा हरा है जब आप मुर्दे मांस से अटना छोड़ना सीख जाओगे तो जिन्दे मांस का भी परित्या कर दो तब आपका फूर्ट सा कारी बनना सुरू हो जाएगा महीं से सच्चा लाप प्राप्ट हो जाएगा जब तक ये दोनों तरफ का पूरा नहीं करोगे तब तब पूरा लाब नहीं मिलेगे अधूरा लाब नहीं तो दीरे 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 सब आपसे करा लिया जाएगा आस्रम में रहकर या रखकर तुमसे बर्मचर का पालन करा लिया जाएगा गर गेस्ति में रहके तो आप नहीं कर सकते तो थोड़ा दूर रहके आस्रम में सबस्रम भी सुनोगे परमारती सेवा भी करोगे और बिसे बोगों से दूर रहोगे ये कितना मला लाब आस्रम का है ऐसा नहीं है ये आस्रम बासी बहुत बड़े लाप पाने के अधकारी है लेकिन लेना सीखलो दीरे-दीरे तो यह काम जल्दी बन जाएगा इसलिए कभी एक मेने कभी दो मेने कभी तीन मेने कभी फिर आपको बाहर ले गया एक मेने का दो मेने काफला कभी यह चरचावो यानि किसी तरह से तुम भी से भोगों से अलग हो जाओ हमारा उत्यस के वल यह इसलिए आपको बाहर ले जाता हूँ महाँ से फिर यहां ले आया फिर देखा कि विकार कुछ बढ़ने लगे मन तुमारा गंदा होने लगा फिर कहीं कहीं न कहीं तूर फिर फिर बना लिया जाता कि फला जिगे चलो माँ सर्संग हो जाए माँ चर्चा हो जाए मतलब यानि किसी तरह से आपको भोगों और विस्यों से हम दूर करना चाहते हैं ताकि आपको पूरा लाब मिल जाए जै गुर्दे जब इसे भोग की वहोना तेज देखता हूँ तुमारे में तो दरसंदे का इस पर्स करके उससे दूर कर देता हूँ किसी तरह से आप पाक साब निर्मा रोगों उदेश ये और किसी के साथ जुड़कर तो आप नहीं कर सकते हूँ क्यों वह भी गंदा है और तुम भी गंदे जब गंदगी गंदगी मिल जाएगी तो जएदा गंदगी हो जाएगी वहां से सुधार नहीं होगा सुधार तो उनसे होगा जिन्होंने अपना सुधार कर लिया वो तुमारा भी सुधार कर देंगी जिन्होंने अपने आपको विसे भोगों से हटा लिया इंदरी निक्रे हो गए वो तुम भी विसे भोगों से हटा देंगे जे गुर्देव नाम किसका प्रभु का प्रभु का प्रभु का प्यारा नाम जे गुर्देव चौर से बोलो जे गुर्देव साब मिल बोलो जे गुर्देव बोलना होगा जे गुर्देव अभी से बोलो जे गुर्देव दुख दर्द हरेंगे जे गुर्देव सब कष्ट मिटेंगे जे गुर्देव सुकसांती भी देंगे जै गुर्देव सब के दाता जै गुर्देव सब के माली जै गुर्देव प्रेम से बोले जै गुर्देव ये नाम नहीं इनसान का ये नाम है प्राभु का ये काम नहीं इनसान का ये काम है प्राभु का ये बात आपको ध्यान में रखनी चाहिए अब आप लाइन में खड़े हो जाओ मैं आप पर दिर्शन करूँ आप घर गेस्ती पर बार बार बच्चों को छोड़के आए हो काम दंदा किती बारी बंद करके आए हो किराया भाड़ा खर्च करके आए हो तो आप पातियाग तो यवरनी है कल्जू में ये त्याग कोन करेगा ये भी त्याग है बार बच्चों ग्रिस्ती को छोड़ना काम दंदे को छोड़ना और मत्तब बार बच्चों को छोड़ना और यहां आए हो ये तो कितना बड़ा आप परवारत कमाने आये इसलिए मैं ऐसे तपस्यों का कल्जू मैं ऐसे त्यागियों का दरसन करूँगा एक एक को परणाम करूँगा और ये महाफरसाथ जो इसी नहमी सारन 88 जारिश्यों की तप भूमी पर जो तैयार किया गया तुमको तरह तरह से बीमारी महामारी कश्टों से बचाने के लिए उसको ले लिए अब ये तीनों काम हिंदुस्तान में कहीं है ना तुमको कोई परणाम करेगा ना तुमारा कोई दरसन करेगा ना तुमको बीमारी परसानी जुब तक्लिमों से बचने बचाने के लिए महापरसाद बना के देगा ये काम किसी के बस की बात नहीं है जो काम इस भूमी पर हो रहा इसलिए ये दर्थी माधन नहीं है इसलिए इस भूमी पर कोई भी प्राज्ति प्रकौप नहीं होगा ये नहीं होगा तो उसमें तो सभी लोग बच जाओ गए आज पास पहले जो नहीं मानते हो भी बच जाओ उनको भी लाब मिलेगा लाब तो उनको भी मिलेगा क्योंकि ये धरती सारे भिस्तों में धरती लेकिन ये काम कहीं नहीं हो रहा हूँ जो यहां हो रहा वो काम कहीं नहीं कोई नहीं करें और किसी के बसकी है नहीं जो करके दिखाए है आप दीरे दीरे देखते जाएए कि किस तरह खुजरत कर्मट बजलती है लेकिन दर्थी माँ पर ये कारकाम क्यों किया जा रहा है कि ये तुम्हारे काले कारकामों से नाराज हो गई जो तुमने मार का ढिंसा है कतले आम विपचार कुपचार किया है जूट चलकबड बेमानी देखा दरी दो कादरी चीना जटी जो आप किया और कर भी रहे हो उससे कुद्रत नाराज हो गई और वो कुछ करना चाहती मैं कुद्रत को मना रहा हूँ अरे भई कोई ऐसा कम मत करना दर्ती मा का पूजन करूँगा इसलिए कि आप कर्मत मत ले नहीं सब रसातल में चला जाएगा ये कुछ नहीं बचेगा आप दिया करो इन जीवों पर मैं इनकी तरफ से माफी मांग रहा हूँ और आपका पूजन करूँगा विजबत और आप पर ऐसे काम करूँगा जो आप तक किसी ने नहीं किये ते दर्ती माख खुछ हो जाएगी जो प्रिले का रूप बनके आने वाला है आप उससे बच जाएगा ये जेगुर्द वे प्रभू का नाम कल्जुका इसकी आबाच यहां तक पहुँचेगी कोई नेतिक कर यानि प्राग्ति प्रकौप नहीं होगा इतना लाब आपको फिर भी मुल जाएगा अगर सब लोग सुबह सा पोलने लगो तो सबका बहला हो जाएगा नाम लेत भव सिंदु सुखाईगा करो बिचार सुजन मनमाईगा वो कौन सा वक्त समय का नाम जिसके लेने से भव सागर यानि तुकों का सागरी सुख जाएगा का बुदि मानो बुदि जीवो इस पर बिचार करो ये भी तो आगे लिखा है जै गुर्दे अब आप लोग मर्यादित जो मर्यादा समाच परिवारों की है मर्यादा भी एक एलाइन पुर्सों की एक मैला हों की आप बारी बारी से आओ मैं सब का फिदिवत धर्शन कर लूँ आप सब को प्रणाम कर लूँ और ये दुख तकिलिपों से बचने बचाने का ये परसाथ रामदाना देदू जै गुर्दे जै गुर्दे देखो तुमारी मुसीबत दूर करने का दूसरा दूसरा उपा ये जंडा ये जै गुर्दे प्रभू नाम का जंडा ये प्रभू का जंडा कोई आटी पार्टी का जंडा नहीं है प्रभू का अब प्रभू सबका रच्चक है अब प्रभू का जंडा कहीं है नहीं किसी ने नहीं गाला प्रभू का जंडा जिसने प्रभू नाम जगाया सिद्ध किया और वही तो प्रभू नाम से लाँ देगा दूसरा कैसे देदेगा तो आप इसका भी प्रियोक करने तब तक आप इसकी परिक्रमा यहां पांच छे रोज रहोगे सुबह साम दोनो टाइम जिसको भूत प्रेथ बाधा ज्यादा परेसान करती वो दिन में भी कई बार परिक्रमा करें जब परिक्रमा करोगे तो जन्डा प्रभू का है प्रभू से कहो कि आज से हम पूर साकाहरी रहेंगे हमारे परदिया कर दीजिए हमारा दुख, हमारा तक्लीब हमारी बीमारी, हमारे कश्च दूर करती जब साकाहरी बने का वादा करोगे वो प्रभू आप पर दिया कर देगा अग्काम आपका सुरू होने लगेगा जै गुर्दे जै गुर्दे आपकार मारी बने करिया जहेँ, भी लादा अध् भया जैप correspond वो नाजे लोगाद। कि लाए है लोगा है भूहिए है विंग लोगा कर दो आपनेवे旁़ की जना हुआर हो जिल को पता है लग को आशा को आपगता ही कि लगा हुआरे कर दो में कर दो लाँने digging जह कर दो में में दोरे से में